Hello students, welcome again to our online learning platform. तो हमने geometry का टॉपिक जो है वो लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था और आपने इसके अंदर जो है पॉइंट और लाइन के बारे में समझा था। पॉइंट और उसके रिलेटेड जो हमारा पूरा पार्ट है वो कवर हो चुका है। इसी के साथ साथ हमारा लाइन वाला जो पार्ट है वो भी कंप्लीट हो गया, जहां मैंने आपको अलग अलग टाइप्स की लाइंस के बारे में बताया था, straight line, curve line, line segment क्या रहता है। ठीक है, सो आज की क्लास में हम एंगल्स के बारे में पढ़ेंगे। एंगल का इंट्रोडक्टरी पार्ट आपको उसी वीडियो में मिल जाएगा, एंगल बोलते किसको हैं और उसके साथ में टाइप्स ऑफ एंगल्स भी वहां पे मिल जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ की क्लास में आपको क्या मिलेगा, आज के कंटेंट के अंदर हम पढ़ेंगे जिसके रिलेटेड हमारे जो है वो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, तो वहां है पेयर्स ऑफ एंगल। आज हमने पेयर ऑफ एंगल के बारे में समझना है क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चंस जो हमारे एग्जाम में बनेंगे, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप है, वो पेयर ऑफ एंगल से ही बनेंगे। कैसे कैसे पेयर बनाते हैं एंगल यहाँ पे वो समझते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे एडजेसेंट एंगल्स के साथ। एडजेसेंट एंगल्स क्या होता है भाई? तो देखिए, जब भी दो एंगल्स साथ में रहेंगे उनको एडजेसेंट बोला जाता है। सिंपल भाषा में अगर बात करें, एडजेसेंट का मतलब क्या होता है? साथ में, है ना। जब एक के साथ दूसरा है तो आ, हम क्या कह सकते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के एडजेसेंट हैं, साथ में रहते हैं। जैसे कि दो घर हैं, अगर वो एक दूसरे के साथ है तो हम बोलेंगे एडजेसेंट, है ना। इसी के साथ साथ जो ये एंगल आप यहाँ पे देख पा रहे हो, इसमें एडजेसेंट किसको बोला जाता है वो हम देखते हैं। पहले हम समझेंगे फिर हम पढ़ेंगे थ्योरी में क्या लिखा है, राइट। तो यहाँ पे अगर आप देखो, एक आपको आर्म मिल रही है ए ओ, एक बी ओ और एक सी ओ, है ना। तो ये जो तीनों तीनों आर्म्स आपको मिल रही हैं वो एक कॉमन पॉइंट पे मीट कर रही हैं, वो पॉइंट है ओ। ओ का मतलब यहाँ पे क्या रहेगा, जब तीनों कॉमन पॉइंट पे आके मिल रही हैं तो उनको हम बोलेंगे वर्टेक्स। वर्टेक्स है ये ओ। अगर आपको जो एंगल्स मिलते हैं, एंगल जो बन रहे हैं आपके, वो उनका एक कॉमन पॉइंट है, एक कॉमन वर्टेक्स है, तो हम कह सकते हैं कि उसके ऊपर बनने वाले जो एंगल्स हैं वो adjacent, I am so sorry, जो उसके ऊपर बनने वाले एंगल्स हैं वो एडजेसेंट होंगे। जैसे मैं यहाँ एक एंगल बना रही हूँ एंगल वन, एंड दूसरी तरफ मैं एंगल बना रही हूँ एंगल टू। तो यहाँ पे ये दोनों एंगल्स जो रहेंगे, एंगल वन और एंगल टू, वो एक दूसरे के एडजेसेंट रहेंगे। समझ में आया? बट अगर मैं आपको बोलूं कि एंगल AOB और एंगल BOC, ये दोनों क्या है, क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनना, angle AOB and angle BOC, तो आप बोलेंगे ये दोनों एडजेसेंट है। बट अगर मैं आपसे ये कहूं कि एंगल AOC और एंगल BOC, एंगल AOC यहां से AOC and BOC ये दोनों एडजेसेंट है, तो आप बोलोगे नहीं, एंगल AOB और BOC दोनों एडजेसेंट हो सकते हैं एक दूसरे के। एडजेसेंट का मतलब समझ में आया? जो हम आगे के पढ़ेंगे ना सारे, उसके लिए एडजेसेंट एंगल समझना बहुत जरूरी है आपके लिए। समझ में आ गया होगा। अब थ्योरी पढ़ लेते हैं। If they have same vertex, मैंने बोला था उनका सेम वर्टेक्स है, यानी कि ओ पॉइंट जो उनके ऊपर कॉमन है उसको बोलेंगे, एंड हैव कॉमन आर्म। अब इन दोनों की एक कॉमन आर्म है जिसको हम रेड लाइन से अभी मार्क करेंगे। वो कॉमन आर्म क्या है इन दोनों के बीच में? ये वाली कॉमन आर्म है इनकी बी, है ना। तो इसके लिए उन्होंने एडजेसेंट की डेफिनेशन दी है, बट हमारा प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, आपने थोड़ा सा समझ लिया, बस इतना बहुत है आपके लिए। अभी इन एडजेसेंट एंगल से ही कुछ अलग टाइप के एंगल, कुछ पेयर्स ऑफ एंगल निकल के आ रहे हैं, वो समझेंगे। तो पहला है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कौन से होते हैं? यही दो जो एडजेसेंट एंगल्स आप देख पा रहे हैं, ये दोनों एडजेसेंट एंगल्स जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, इसको ऐसे बना लो, या ये तो, अ, लीनियर पेयर का भी बन जाएगा ना, जस्ट अ सेकेंड। अगर हम इसको ऐसे बना दें, दो एंगल्स यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, अगर इन दोनों का मैं बोलूं सम जो है वो 90 डिग्री बनता है, जैसे कि एंगल 1 का अगर मैंने दे दिया आपको मेजरमेंट 60 डिग्री है और एंगल बी मैंने बोल दिया 30 डिग्री है, अगर मैं इन दोनों का सम कर देती हूँ 60 डिग्री प्लस 30 डिग्री, अगर वो 90 डिग्री बन जाता है, अगर इन दोनों का सम 90 डिग्री बन जाता है तो इसको हम कह सकते हैं कि ये एक कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है। एग्जाम्पल एक और लेते हैं। अगर यहाँ पे मैं आपको एक और एंगल दूं, यहाँ इसका मेजरमेंट मैं बोलूं 45 डिग्री है और इसका मेजरमेंट अगर मैं दूं आपको 50 डिग्री है, तो एक 45 और एक 50 डिग्री, क्या ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है? तो चेक करने के लिए आप दोनों को ऐड करेंगे तो 45 प्लस 50 करेंगे, ये बन जाएगा हमारा 95, है ना। तो 45 प्लस 50 डिग्री करने पे हमारे पास आता है 95 डिग्री, और हमें पता करना है क्या ये कॉम्प्लीमेंट्री है, तो ये बिल्कुल भी कॉम्प्लीमेंट्री नहीं है, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स दोनों का सम 90 डिग्री ही आना चाहिए। समझ में आ गया? तो एडजेसेंट एंगल से फर्स्ट हमने समझ लिया कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होता है। अब हम आगे चलते हैं, अगला पार्ट इसका समझते हैं। तो सेकंड पार्ट हमारा आता है यहाँ पे सप्लीमेंट्री एंगल्स। अभी जैसे आपने एडजेसेंट एंगल के थ्रू समझा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल को, सेकंड पार्ट सप्लीमेंट्री एंगल क्या होता है? वो एंगल जहां पे दोनों एंगल्स का जो सम है, चाहे दो है चाहे तीन है, सम जो होना चाहिए अगर वो 180 डिग्री बन जाता है तो हम उसको सप्लीमेंट्री एंगल्स बोल सकते हैं। ठीक है, तो सप्लीमेंट्री एंगल्स जहां पे आपको सम मिलेगा एंगल्स का 180 डिग्री, कॉम्प्लीमेंट्री जहां सम मिलेगा 90 डिग्री, सप्लीमेंट्री जहां सम मिलेगा आपको 180 डिग्री। दोनों पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे अभी आपके। अभी हम चलते हैं हमारे थर्ड वाले पॉइंट पे, वो क्या है यहाँ पे linear pair of angles.
Two adjacent angles are linear. कब लीनियर होंगे? If their non common arms are two opposite rays. जो उनकी दो अनकॉमन आर्म हैं वो उनकी ऑपोजिट रेस होगी। ये तो थ्योरेटिकल बात हो गई। अगर इसको बना के हम देखें तो देखिए यहाँ पे मैं आपको एक लाइन लगा के उसके ऊपर मैं आपको दो एंगल्स दे रही हूँ। मैंने आपको यहाँ पे दो एंगल्स दिए। अभी ये लीनियर पेयर कैसे बनाएंगे? देखो लीनियर पेयर बनने के लिए सबसे पहले वो तो स्ट्रेट लाइन के ऊपर बनने चाहिए वो दोनों एंगल्स। एक स्ट्रेट लाइन हो, कोई भी लाइन, चाहे वो सीधी है चाहे वो इस तरीके से हॉरिजॉन्टल वे में है, ठीक है, ये समझ में आया। तो इसी को वो कह रहा है अनकॉमन आर्म, एक नीचे है और एक ऊपर है, ठीक है, अनकॉमन है। उसके बाद में यहाँ पे जो दो एंगल्स बनेंगे, एक लाइन जो होगी ना वो उस आर्म को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही होगी, तो ऐसे ही यहाँ पे कर रही है। अगर इन दोनों का सम जो है वो 180 डिग्री बन जाता है तो ये एक लीनियर पेयर बना रहे हैं, राइट। जैसे एंगल वन और एंगल टू में इनको नाम दे देती हूँ। एंगल वन अगर मैं बोल दूं कि है 60 डिग्री और जो एंगल टू यहाँ पे मेरे पास है उसको मैं बना देती हूँ 120 डिग्री। अब उल्टा बन गया, 120 डिग्री तो हो ही नहीं सकता इस केस में, ठीक है। एक मिनट रुकिए, इसको हम करेक्ट कर लेते हैं। हमारे एंगल वन और एंगल टू, ठीक है, तो एंगल वन और एंगल टू यहाँ पे जो आपको बनते हुए दिख रहे हैं, अगर इन दोनों का जो सम है वो 180 डिग्री आता है तो वो एक लीनियर पेयर बना रहे हैं। इसी तरीके से अगर मैं इसको एक और एग्जांपल में रिप्रेजेंट करूं तो यहाँ एक लाइन आप देख रहे हैं और एक यहाँ पे है। अगर मैं बोलूं ये वाली जो लाइन है जिसको मैंने एरो लगाया, यहाँ पे बनने वाले दो एंगल्स का सम 180 है कि नहीं है, अगर आपको चेक करना है तो आप इन दोनों को ऐड करेंगे। यहाँ पे एंगल वन बन रहा है, यहाँ एंगल टू बन रहा है, इन दोनों का सम 180 डिग्री है तो वो एक लीनियर पेयर है। समझ में आई ये बात भी आपको अब? ओके, सो अभी हम आगे चलें। वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स क्या होते हैं? हमारा पार्ट आगे बढ़ता जा रहा है। एडजेसेंट एंगल से बात शुरू हुई थी, लीनियर पेयर पे आई बात, अभी आ गई वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। यहाँ पे आप देख रहे हो एक लाइन बनी हुई है और उसके साथ क्या है, if arm of two angles form two pairs of opposite rays. तो समझते हैं इसको। देखिए यहाँ पे दो लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं एक कॉमन पॉइंट ओ के ऊपर। एक लाइन जो है, एक रे जो हम कह सकते हैं वो है ए बी और दूसरी वाली है सी डी, राइट। तो जहां पे ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें वहां पे मैं एंगल्स बना रही हूँ। एक बारी आपको बना के दिखा देते हैं, एंगल वन, एंगल टू, एंगल थ्री और एंगल फोर। अभी आपको समझना है वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स क्या होते हैं। वर्टिकली ऑपोजिट एंगल वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, जैसा नाम है वैसा ही उनका काम है। सबसे पहले वो वर्टिकल साइड पे हो, दूसरी चीज ऑपोजिट होने चाहिए, वर्टिकली ऑपोजिट होने चाहिए। जैसे आप देखिए एंगल वन और एंगल थ्री आपको एक दूसरे के सामने दिख रहे हैं, ठीक है। तो एंगल वन और एंगल थ्री जो होंगे ना, यहाँ इस केस में वो दोनों एक दूसरे के इक्वल रहेंगे। वर्टिकली ऑपोजिट एंगल यही होता है कि दोनों इक्वल हैं, तो एंगल वन और एंगल थ्री बराबर रहेंगे। इसी तरीके से अगर आप दूसरी तरफ देखो, एंगल टू के इक्वल कौन सा होगा, एंगल फोर होगा। क्यों होगा? Vertically opposite angles are always equal, ठीक है। तो यहाँ से समझ में आया। अगर आपको ये प्रूफ करना हो भी क्यों, तो देखिए हम थोड़ा मेजरमेंट लेके चलते हैं। चलिए हम बना लेते हैं कि ये वाला जो एंगल है हमारा वो 55 बना के काम करते हैं, ठीक है ना। तो हम इसको 55 और बना लेते हैं, चलो ओके। तो अगर ये मेरा एंगल जो है, मैंने यहाँ एक मिनट इसको दे दिया 55 डिग्री। अभी आप देखिए ध्यान से मेरे इस येलो मार्क को देखिएगा, ये एक स्ट्रेट लाइन जा रही है, इसके ऊपर बनने वाला ये एंगल का मेजरमेंट है 55 डिग्री। अभी मैंने पीछे क्या समझाया था, लीनियर पेयर क्या होता है, जहां पे आपको दोनों एंगल जो एक स्ट्रेट लाइन पे बन रहे हैं उनका सम 180 डिग्री मिलता है। अगर उनमें से ये एक स्ट्रेट लाइन है, मतलब इसके ऊपर जो यहाँ से एंगल बनेगा और यहाँ, एक मिनट, अरे पूरी गड़बड़ कर दी इसने, एक एंगल हम अंडू करते हैं, ये लो, ठीक है, अभी ओके है। अगर यहाँ पे आपको ये एंगल पता है 55 डिग्री, तो ये वाला जो एंगल आपके पास है, ये एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर दो एंगल्स बन रहे हैं, अगर ये 55 डिग्री है तो दूसरा कितना होगा, तो उसको निकालने के लिए हम 180 में से इस 55 को माइनस कर देते हैं, हमारे पास दूसरा एंगल निकल आएगा हमारा। <clears throat> तो यहाँ पे हमने माइनस किया तो हमारे पास आता है दूसरा एंगल 125 डिग्री, ठीक है। तो 125 डिग्री आ गया दूसरा एंगल। अभी आपको क्या करना है, मैंने क्या बोला था कि ये एंगल 55 है और ये एंगल आपका अभी हमने फाइंड आउट किया ये है 125 डिग्री। अभी दूसरी तरफ चलिए, देखिए यहाँ से ये दूसरी जो यहाँ पे ब्लू लाइन आपको दिख रही है, इसके ऊपर बनने वाले ये दोनों एंगल्स का सम भी तो 180 डिग्री है। अगर ये 125 होगा तो ये कितना होगा, ये 55 डिग्री होगा। 180 डिग्री के इक्वल करना है ना, ये 125 है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर ये दोनों एंगल्स फिर से बन रहे हैं तो लीनियर पेयर बन रहा है, तो ये जो होगा वो 55 डिग्री आ जाएगा। अभी आप देख पा रहे हो कि एंगल वन और एंगल थ्री 55 55 बन के आए। हमने प्रूफ किया कि स्ट्रेट लाइन के थ्रू हमने लीनियर पेयर बना के इसको प्रूफ किया, तो ये 55 है तो वो भी 55 है। तो मैंने आपको यहाँ पे क्या समझाया था कि वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स हमेशा इक्वल रहते हैं। तो एक प्रॉपर्टी आपको ये भी पता चल गई है कि ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल जो आगे आने वाले हम कंसेप्ट्स के ऊपर लगाएंगे, राइट। तो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल समझ में आ गया। अभी हम चले आगे, चलिए अभी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स के बारे में समझेंगे। लीनियर पेयर समझ लिया, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल समझ लिया, अभी अगला पार्ट हमारा आ जाता है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स के ऊपर। तो समझे उसको। तो देखिए, when two parallel lines are intersected by a transversal they form corresponding angles. अभी यहाँ पे दो क्या बात है, <coughs> सबसे पहले देखिए आपके पास दो पैरेलल लाइंस हैं जिनके बीच में से एक लाइन जो है इनको इंटरसेक्ट करके पास हो रही है। इस लाइन को बोला जाता है ट्रांसवर्सल, ठीक है ना। तो दो पैरेलल लाइंस कौन कौन सी है, एक एल और एक एम। तो यहाँ पे जो दो लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं वहां पे एक एंगल फॉर्म होता है, तो यहाँ पे इंटरसेक्ट करिए तो एक एंगल यहाँ फॉर्म होगा, नीचे से भी इंटरसेक्ट करिए तो एक एंगल यहाँ फॉर्म होगा, यहाँ भी इंटरसेक्ट किया था तो एक यहाँ से बन जाएगा और ऐसे यहाँ पे भी बनेगा। तो एंगल बन रहे हैं ना, यहाँ पे एक के ऊपर हमें चार एंगल्स देखने को मिल रहे हैं, राइट। तो अभी ऐसे ही आपको समझना है कि अगला पॉइंट क्या बता रहा है। जब दो पैरेलल लाइंस है और बीच में से एक ट्रांसवर्सल जा रही है तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बनते तो हैं, बट वो होते कौन से हैं। देखिए तो यहाँ पे आप देख रहे हो एंगल वन, मैंने नाम दिया है इनको एंगल वन, और जो एम लाइन है सेम जगह पे सेम पोजीशन पे उसी के ऊपर भी एक एंगल बन रहा होगा। जैसे एंगल वन यहाँ है तो ये वाला एंगल बन जाएगा एंगल फाइव, जिसको हमने नाम एंगल फाइव दिया है। ये होते हैं आपके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। सेम जगह पे दोनों अलग अलग लाइंस के ऊपर बनने वाले एंगल्स कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स कहलाते हैं। जैसे कि ये कौन सा है, एंगल फोर। अभी नीचे लाइन पे आ जाओ, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, एंगल एट। तो ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स है, समझ में आया। और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स के बारे में अगर बात की जाए तो एंगल वन और एंगल फाइव दोनों कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स है और दोनों इक्वल रहेंगे, ठीक है, हम कह सकते हैं इसको। एंगल फोर एंगल एट के कॉरस्पॉन्डिंग रहेगा। ऐसे ही एंगल थ्री जो होगा वो एंगल सेवन का कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होगा और एंगल टू एंगल सिक्स का कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होगा। समझ में आ गया अब आपको ये सब? तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स भी समझ में हम हमें अब आ चुके हैं। यही बात उन्होंने ऊपर मेंशन भी करी है, ये सभी आपस में एक दूसरे के इक्वल रहते हैं। अभी आप ये क्यों पढ़ रहे हो, बोर नहीं होना, कोई भी बोर नहीं होगा, क्योंकि जो आपके क्वेश्चंस बनते हैं ना वहां पे आपसे ऐसे ही पूछा जाता है कि अगर आपके पास एंगल फोर है तो क्या आप एंगल 5 बता सकते हैं? क्या आपके पास एंगल 4 और एंगल 1 है तो एंगल 5 की वैल्यू क्या रहेगी? अगर आपको ये सब पता रहेगा कि कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर रहते हैं, ये कॉरेस्पॉन्डिंग बन रहे हैं, तो आप बड़े इजीली अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। geometry में आपको यही कवर करना रहता है। समझ में आया? तो इसी के साथ चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट लाइन पे, जो कि है ऑल्टरनेट एंगल्स। कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल समझ में आ गए, अभी हमें ऑल्टरनेट एंगल समझने रहेंगे यहाँ पे। When two parallel lines are intersected by a transversal, ये लाइन हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, they form pairs of alternate angles. अभी वो ऑल्टरनेट एंगल्स भी बनाते हैं। कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स फटाफट से ग्रीन कलर से मार्क कर लें, तो एंगल 1 कॉरेस्पॉन्डिंग है, एंगल 5 कॉरेस्पॉन्डिंग है, हमने अभी तक यही पढ़ा था, मैंने सीसी लिख दिया। बाकी सारे 4 और 8, 7 और 3, 6 और 2 भी कॉरेस्पॉन्डिंग है। ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए एक के ऊपर मार्क कर दिया। अभी हमें क्या समझना है, ऑल्टरनेट एंगल्स क्या होते हैं। तो, uh, they form pairs of alternate angles, each pair of alternate angles भी इक्वल होते हैं। बट पहले ये तो पता चल जाए ऑल्टरनेट एंगल्स होते कौन से हैं, ठीक है, तो हमें वो समझना रहेगा। तो ऑल्टरनेट का मतलब एक दूसरे से उल्ट, ऑपोजिट। तो यहाँ पे अगर आप देखिए एंगल 2 के ऑपोजिट डायरेक्शन में आपको कौन सा एंगल दिखता है, मैंने एंगल 2 से स्टार्ट किया, तो हम कलर भी चेंज कर लेंगे क्योंकि सी को तो हमने ग्रीन कलर दिया है। तो एंगल 2 अगर आपने देखना है, पहली चीज आपको अभी उसके बिल्कुल ऑपोजिट देखना रहेगा। तो ऑपोजिट देखेंगे तो यहाँ पे हमें इसके ऑल्टरनेट के ऑपोजिट कौन सा एंगल देखने को मिलता है यहाँ पे, तो जी, तो यहाँ पे एंगल 2 जो है ना उसके ऑपोजिट जो होगा वो अंदर वाला एंगल 8 रहेगा। अब आप बोलोगे ये कैसे आ गया भाई, तो एंगल 2 के ऑपोजिट तो एंगल 7 होना चाहिए। इसके लिए ना आपको इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल समझने रहेंगे, अभी उसको ध्यान से सुनिएगा। देखिए जो ये लाइन बन रही है ना, ये दो लाइंस बन रही हैं, इनके जो नीचे एंगल बनते हुए आपको दिख रहे हैं ये दोनों, और यहाँ पे ऊपर, अभी मैंने यहाँ कुछ आपको समझाने के लिए रफ सी डायग्राम बना दी, शायद आपको समझ में आ रही है, आप कनेक्ट कर पा रहे हो इस बात से कि ये जो दो लाइन बनी है ना, इनके बीच जो एंगल्स आपको चार एंगल्स दिख रहे हैं, इनको बोला जाता है alternate interior angles, alternate interior angles. अभी इसके उल्ट मैं आपको फिर से एक लाइन बना के समझाऊं तो ये अगर आप बाहर वाले एंगल्स देख पा रहे हो, इनको बोला जाता है alternate exterior angles, alternate exterior angles. अभी देखिए पहले ऑल्टरनेट एक्सटीरियर की बात करते हैं, तो जो ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल आप देख पा रहे हैं वो ऑपोजिट, ऑल्टरनेट का मतलब तो ऑपोजिट ही है, तो वो ऑपोजिट वाले इक्वल रहेंगे। अभी हम ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल बनाए तो ये एंगल 1 है और ये एंगल 4 है, इनके ऑपोजिट कौन सा एंगल होगा, एंगल 1 के ऑपोजिट बाहर वाले ही बनाने आपको, बाहर वाले, अंदर वाले नहीं छेड़ने। तो ये इसके बाहर वाला एंगल 7 है, 4 के ऑपोजिट बाहर कौन सा लिखा है, एंगल 6 है।
समझ में आया? तो मैंने इन दोनों को लिख लिया, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स को लिख लिया है। बट अभी हमें क्या समझना है, जो आपने एक्सटीरियर एंगल लिखे हैं ना, इनमें हमें कौन-कौन से एंगल्स इक्वल करने हैं। तो ये जो एंगल 1 है ये इक्वल रहेगा एंगल 7 के। समझ में आई ये बात? तो यहाँ पे अगर मेरे को ये कह देना कि एंगल 1 की वैल्यू जो है वो सपोज करो 25 डिग्री है, तो एंगल 7 भी 25 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि ऑल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल। ये अभी हमने पढ़ा है, alternate opposite angles are equal, उनमें यही समझाया गया। अब आप आइए इंटीरियर एंगल्स के ऊपर, एक बार फटाफट से इनके नंबर्स लिख दे। तो यहाँ 3 है, यहाँ 2 है, यहाँ 8 और यहाँ पे 5 है। अभी ये ऑल्टरनेट इंटीरियर है, यहाँ पे ऑल्टरनेट इंटीरियर में भी ऑपोजिट एंगल्स इक्वल रहते हैं, तो वो कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पे अगर एंगल 2 है वो बराबर रहेगा एंगल 8 के। Alternate interior angles are equal. तो ज-, आ, दूसरी तरफ देखें तो एंगल 3 जो होगा वो एंगल 5 के इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका वो वाला पॉइंट क्लियर हो सकता है। इनमें से कोई भी अगर आपको एंगल फाइंड आउट करना है, बस ध्यान क्या रखना है अब आपको, तो देखिए अभी पॉइंट ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं कि आपको एंगल 4 पता है, मैंने मार्क कर दिया टिक, एंगल 4 पता है, तो क्या आप मेरे को बता सकते हो कि एंगल 4 का एंगल 6 कितना होगा? एंगल 4 मैंने आपको दे दिया, एंगल 6 मैं पूछ रही हूँ कितना होगा, तो जितना एंगल 4 है उतना ही एंगल 6 होगा। अब आप अपने क्वेश्चंस में कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो देखिए इसको सॉल्व करना बड़ा इजी है। सबसे पहले तो आप, अगर आपको दोनों लाइंस नहीं भी दी तो आप एक Z बनाने की कोशिश कीजिए, ऐसे ये Z बन रहा है आपके पास। तो अगर आपको ये वाला एंगल गिवन है तो आप नीचे वाला एंगल कह सकते हैं, मतलब Z जो बना आपके पास, अगर उसमें ऊपर वाला एंगल, जैसे कि ये देखिए Z है, अगर इस Z के ऊपर ना आपको अगर ये वाला एंगल पता है तो आप नीचे वाला एंगल आराम से बना सकते हैं। आया समझ में? आगे एग्जाम्पल भी आएगी इसकी समझने के लिए, बट अभी आपको सिर्फ और सिर्फ ये पॉइंट समझना है, alternate interior angles and alternate exterior angles अपने अपने इक्वल रहते हैं, ठीक है। ऑल्टरनेट इंटीरियर इंटीरियर के साथ इक्वल रहेगा, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एक्सटीरियर के साथ इक्वल रहेगा, ठीक है। सो चलिए अभी हमें आगे क्या समझना है, एक लास्ट हमारा रह गया पेयर्स ऑफ एंगल्स में को इंटीरियर एंगल्स। ये भी बहुत इजी है, बस एक बारी इसको ध्यान से समझने की जरूरत है। को इंटीरियर एंगल्स कौन से होते हैं, ठीक है जी। अभी हम समझेंगे को इंटीरियर एंगल्स के बारे में। When two parallel lines are intersected by a transversal they form two pairs of interior angles. तो वो दोनों इंटीरियर एंगल्स तो बनाते हैं। अभी इंटीरियर एंगल्स कौन-कौन से, जैसे कि यहाँ पे देख लेते हैं, तो ये देखो एक बन रहा है एंगल, एक मिनट फिर से कलर चेंज कर दें। एक इंटीरियर एंगल में कौन है? Angle two, angle three, angle five and angle eight. तो मैं पहले सबसे पहले यहाँ लिख देती हूँ, एंगल टू था, एंगल थ्री था, एंगल फाइव और एंगल एट हमें ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स में मिले, ऑल्टरनेट नहीं। The pair of interior angle so formed are supplementary. यहाँ पे कहते हैं इनके जो पेयर्स होंगे ना इंटीरियर एंगल्स के, उनका सम जो सप्लीमेंट्री रहेगा। सप्लीमेंट्री का मतलब 180 डिग्री रहेगा। यहाँ पे अगर बात करी जाए तो एंगल टू प्लस एंगल फाइव, दोनों एक साइड वाले एंगल फाइव, इन दोनों का सम जो होगा वो 180 डिग्री रहेगा, सप्लीमेंट्री रहेगा। ऐसे ही एंगल थ्री प्लस एंगल एट का जो सम होगा वो 180 डिग्री रहेगा। ये कौन चीज कहता है? ये कहता है को इंटीरियर एंगल्स ये हैं, ठीक है, इंटीरियर है। को का मतलब क्या होता है? साथ में आने वाला। तो जब दोनों इंटीरियर एंगल्स हम ऐड कर दे तो उनका सम होता है 180 डिग्री। अभी क्लियर हो गया को इंटीरियर एंगल्स। फटाफट से हम देख लें हमने क्या पढ़ा है आज की क्लास में। तो हमने शुरुआत करी थी यहाँ पे, जस्ट अ सेकेंड, हाँ हमने शुरुआत करी थी एडजेसेंट एंगल से। एडजेसेंट एंगल समझे जो साथ में होते हैं। उसके बाद में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, जिन एडजेसेंट एंगल्स का सम 90 डिग्री होता है। उसके बाद में हमने समझा सप्लीमेंट्री एंगल। सप्लीमेंट्री वो एंगल्स जिनके एडजेसेंट एंगल्स का सम 180 डिग्री रहता है। उसके बाद में लीनियर पेयर ऑफ एंगल, जब एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर बनने वाले दो एंगल्स का सम 180 डिग्री रहता है, हम उसको सप्लीमेंट्री भी कह सकते हैं, बट वो स्ट्रेट लाइन पे होने चाहिए। ये कई बार ऐसे भी घुमा के पूछ लेता है, अगर एंगल ए और बी आपको दे दिए जाएं तो क्या ये एक स्ट्रेट लाइन बनाते हैं, तो ये इसी से प्रूफ होता है। अगर वो 180 डिग्री बनते हैं, उन दोनों का सम 180 डिग्री बनेगा एंगल ए और बी का, तो वो एक स्ट्रेट लाइन भी होगी। समझ में आई ये बात भी आपको? तो एंगल आगे हमने पढ़ा वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, तो वर्टिकली ऑपोजिट जो बिल्कुल एक दूसरे के सामने है, ऑपोजिट है, वो इक्वल रहते हैं। यहाँ पे हमने ये पढ़ा था। उसके बाद में कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हमने पढ़े, जो दोनों अलग-अलग लाइंस, दोनों अलग-अलग पैरेलल लाइंस के ऊपर जो दो एंगल्स बन रहे हैं सेम पोजीशन सेम जगह पे बनेंगे, वो हमेशा इक्वल होते हैं। इसके बाद में हमने पढ़ा ऑल्टरनेट एंगल्स। ऑल्टरनेट में फिर हमने जाके इंटीरियर और एक्सटीरियर समझा। इंटीरियर में जो एंगल्स बनते हैं वो ऑपोजिट वाले बराबर रहते हैं, और एक्सटीरियर में जो एंगल्स बनते हैं ऑपोजिट वाले उनको बोला जाता है ऑल्टरनेट एक्सटीरियर और इंटीरियर एंगल्स, और वो इक्वल रहते हैं। आगे हमने पढ़ा को इंटीरियर एंगल्स, इंटीरियर में रहेंगे, को का मतलब दोनों का सम जो होगा वो 180 डिग्री रहेगा, दोनों सेम जगह पे बनने वालों का, बट इंटीरियर होना चाहिए, ठीक है। अभी हम हमारी एक एग्जांपल सॉल्व करेंगे।
जो हमने आज की क्लास में पढ़ा उससे रिलेटेड हमारी एक एग्जाम्पल है यहाँ पे जो आपको सॉल्व करनी रहेगी। तो बनाइए फटाफट से इस क्वेश्चन को। एक मिनट मैं देती हूँ आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। हमें पता क्या करना है वो पढ़ लेते हैं। थ्री लाइंस हैं हमारे पास, L M and N, they are parallel to each other. What is the measure of angle A B and C? तो आपको ये पूछा गया एंगल बी कितना होगा, कितने डिग्री होगा, वो आपको आंसर में बताना है। जी जी देखिए, चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। आपने अपना अपना टाइम स्पेंड किया होगा इसके ऊपर, ठीक है। तो चलो हमें पता करना है एंगल बी। कैसे पता करेंगे? तो जो मैंने आपको पीछे अभी बताए हैं ना पेयर्स ऑफ एंगल्स, उसी की हेल्प से, उन्हीं में से किसी एक की हेल्प से ये क्वेश्चन का आप आंसर बना सकते हो। अभी बनाए कैसे वो चलिए देखते हैं भाई। फिर तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको पैरेलल लाइंस के बारे में है तो आप Z बनाने की कोशिश करिए। तो क्या यहाँ से कोई Z बन के आपको दिख रहा है? तो एक Z मुझे यहाँ से बनता हुआ दिख रहा है। तो Z बन रहा है तो मैंने आपको क्या बताया था, आप चेक कीजिए कि क्या कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है, क्या यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डिंग मिल रहा है, नहीं मिल रहा ना। अगर आपने इसको थोड़ा एक्सपेंड भी कर दिया तो आपको कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स तो नहीं मिलेंगे, कुछ और मिल पा रहा है। तो एक तो एंगल ये सॉल्व करना है और एक एंगल ये वाला सॉल्व करना है। तो यहाँ से हमें ऑल्टरनेट दिख रहे हैं और ऑल्टरनेट में भी आप देखेंगे तो इंटीरियर दिख रहे हैं। समझ रहे हो ना बात को? अगर मैं ये दो पैरेलल लाइंस ऊपर वाली ले लेती हूँ और इसके बीच में एक ऐसे ट्रांसवर्सल क्रिएट कर दूं, तो एक उन्होंने ये वाला दे दिया और मुझसे ये वाला पूछा गया है, ये वाला, ये वाला, ठीक है ना। इसका कलर भी बदल के दिखा देती हूँ मैं आपको, ये वाला, ये वाला <laughs> अभी आपको पता चल गया होगा। तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स ये बन रहे हैं और मैंने क्या बोला था, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं। तो ये दोनों इंटीरियर में है, मुझे पता चल गया। ये जो इतना सा एंगल है ना, ये तो 45 डिग्री है, क्लियर। बट अभी उन्होंने देखा कि बी जो है वो दो पार्ट्स में बटा हुआ है, एक यहाँ से और एक यहाँ से। ऊपर वाला रेड पोर्शन तो मुझे मिल गया, नीचे वाला येलो पोर्शन मेरा रह गया बी का पता करने के लिए। तो अभी उसको कैसे पता करेंगे? अगर आप नीचे की तरफ देखो, चलो अभी फिर से कलर बदल के हम समझ लेते हैं। तो आ, रेड कलर नहीं, रेड तो हो गया हमारा, ग्रीन ले लेते हैं। तो अभी नीचे से की तरफ से देखिए, एक फिर से आपको जेड जो है अभी बनता दिखेगा। ये देखिए, ये रहा।
दिख रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपके पास दूसरा एंगल होना चाहिए इसको सॉल्व करने के लिए। तो एक मिनट, यहाँ ना एक छोटा सा पॉइंट मिस हो गया, यहाँ 60 डिग्री का एंगल है। अभी शायद आपका भी क्वेश्चन बन गया होगा। अभी देखिए ये Z है और यहाँ पे मुझे ये 60 डिग्री दिख रहा है, तो Z के लिए यहाँ पे भी मुझे एक एंगल दिख रहा है। ये कौन से बन रहे हैं अब, ऑल्टरनेट एंगल्स फिर से बन रहे हैं, और अगर ये 60 डिग्री है तो ये भी 60 डिग्री होगा इसी के साथ। और अभी आपसे एंगल B पूछा है तो दो पार्ट्स में बटा हुआ था, तो हम क्या कर दें, इन दोनों को प्लस कर देते हैं। तो 45 डिग्री प्लस 60 डिग्री करेंगे तो हमारे पास हमारा आंसर जो रहेगा वो 105 डिग्री आ जाएगा। तो एंगल B यानी कि ए बी सी यहाँ पे कितना है, क्योंकि उन्होंने क्या देखा था, ए बी और सी देखा है ना, पूरा का पूरा आपको ट्रायंगल सॉल्व करना है जिसके दो एंगल्स आप देख पा रहे हो, तो आपका राइट आंसर बन गया 105 डिग्री। क्लियर? अभी आपको समझ में भी आ गया होगा कि जो अभी तक हम पढ़ रहे थे ना एंगल्स के अंदर, वर्टिकली ऑपोजिट, ऑल्टरनेट एंगल्स, वो सभी क्या यहाँ पे रोल प्ले करते हैं, वो आपको समझ में आ गया होगा इस एग्जाम्पल के साथ ही, ठीक है ना। ऐसी कई और एग्जाम्पल्स करेंगे, कई क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, पर पहले कंसेप्ट्स क्लियर कर ले हमारे सारे। ये समझ में आ गया आज, आज आपको। तो आज की क्लास आपकी इतनी ही है जहां हमने एंगल्स का पार्ट कवर कर लिया। अभी जो हमारी नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम ट्रायंगल का पोर्शन जो है वो कवर करेंगे, ठीक है। तो मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक ये रिवाइज कीजिए, सारे कंसेप्ट्स अच्छे से कवर करके रखिएगा। Okay class, thank you.